चिकित्सा शिक्षा विभाग प्रमुक सचेवालोग कुमार ने कहा नहीं चुपाया जा रहा मौत का आंकड़ा स्वास्थि मंत्री क्यों नहीं आये वन स्वास्थि मंत्री बताएंगी पर यह बहुत बड़ा आउट्प्रेक हैं हम प्रयास कर रहे हैं चिकित्सा शिक्षा विभाग प्रमुक सचेवालोग कुमार ने सो अशेया शिशू चेगित्सालिय का किया निरीशन भरती बच्चों से की मुलाकात जाना उनका हाल नए बन रहे होस्पितल में डाले गए सो बैडों को भी देखा मीडिया से हुए रूप रूप होके कहा मौत की आंकरे छुपाने पर कहा कि आंकरे नहीं छुपा रहे हैं मैं आ जाया हूँ देख रहा हूँ स्वास्क मंद्री तो नहीं आए वन स्वास्क मंद्री बता सकते हैं मुची जो निर्देश मिला है मैं आ गया हूँ पिरुजाबाद में देंगी मुठार के चलते 20 अगस्त को मुखिमंट्री योगी आदिप्यनाथ में पिरुजाबाद में दौरा क्या था सब्सक्तर 49 की मौत मुई की येकिन ये आंकरा उनके दौरे के बाद कल नहीं हुआ बलकि बढ़ गया आज मौतों के आंकरे की बात करें तो सर्कारी आंकरा 50 की मौत में लिए अपता रहा है नेकिन मौतों की संख्याय समय 50 की पार वे चुकी है आज उक्तर प्रदेश सर्कार और मुखिमन की योगी आदिपयनाथ के निर्देश के चिकित्सा शिक्षा वुभाग की प्रमक सचेवालो कुमार के रुचाबाद के मेडिकल कॉलेज में बने सोश्या चिकित्सायर में निरीक्षन करने पहुँच जहां उन्होंने भरती बच्चों का हाल जाना इसके साथ साथ उन्होंने नए बल्देश के पॉस्पिकल को भी देखा और वहां जो बच्चों के रेसो अपर दलवाए गए हैं उसका भी निरीक्षन किया उसके बाद बन मीडिया से मिले उनसे जब पूछा गया कि सरकारी आंकरा पचास की मौत बता रहा है लेकिन मौत तो काफी मून है आंकरे क्यों ठुपाया जा रहे हैं तब लोने कहा कि जगे जगे जल बराव है स्वास्त मंत्री क्यों नहीं आए हैं सियम साब जब आगा यहां पर स्वास्त मंत्री क्यों नहीं आए हैं चछुर्ट sभास्त मंत्री सकते हैं, मुझे जो निद्देश मिला है इपना कह सकता हूँ और जो मुझे अभी बताये गए मैंने आप से कहा, कि जब तक मैं स्वैंग अपने आखों से देखना जू तब बात नहीं कर सकता है, जो मुझे लोगों ने बताया वो ये बताया कि वहाँ पे काफी मात्रा में इंक्रीज हुआ है और काफी एक्टिविटी बड़ी है अब आप ये कह रहे हैं कि अभी भी परियाप्त नहीं है तो वह मैं देखूंगा एसेस्मेंट देखें अगर आपने सैटिस्रेक्शन की बा वहां पे बैट्स बढ़ाएं हैं आप जाके देखेंगे कॉरिडोर्स में रखें हैं और जगहों पे रखें हैं जो हमारे स्टोर रूम्स थे वह खाली कराके उनको बैट्स बनाए हैं 200 यहां पे एडिशनल यहां पे बना रहे हैं देखें मैटम ऐसा है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं यह थोड़ा बड़ा आउट ब्रेक हैं हम लोग प्रयास करें सिर्फ भी पचास बताई गई है जबके हमारे पास इसकी जानकारी है कि मृत्कों की संख्या बड़ी है तो ऐसे आंग्डे क्यों छुपा रहा है सास दिवाग अग्रे चुपाने की कोई बात नहीं अज मैं आया हूं तो मैंने सिर्फ मान्य मुपत्री जेके मुझे दिदेश दिया है कि फिरोसा बात में कैम करें गार और मैं आज में कल भी हूं और जबर पड़े तो और आगे भी रहूंगा अभी मैंने पहला मेरा प्चारिकरम रहा है या मेडिकल कॉलेज मैंने आज की डेट में एड्मिटेड है और एडिशनल बेट्स क्रियेट कर रहे हैं यहां पे दो फ्लोर पे वो भी मैं अभी काजके निर्मान निगम की प्रॉजेक्ट मेंजर के साथ आपके बानिये शेहर विदाएंग पिये हम साड़े लोग यहां माजूर है इसके बाद मेरा इरादा है कि मैं जरा एक UPHC और एक आज महले में भी जाऊंगा देखूंगा कि क्या स्थिती है और उसके बाद मैं बहतर कॉमेट करकाऊंगा देखें बिना इन्फोर्मेशन के कॉमेट करना ठीक नहीं है अभी जो मैंने मरीजों के दिमारदारों से जो इंटरेक्शन किय हमुमन लोगों ने स्वास्त जो इमका उच्चार हुआ है उसके उपर संतोष्वेक्ट किया है और उन्होंने कहा है कि नहीं एक आतने तो यह कहा कि हमारे बच्चे को दूसरा जीवन दान भी मिला तो अब बड़ा एक आउटब्रेक है यह सही है और इसमें हम लोग समन्व और जो फॉगिंग का काम यह सारा काम चल रहा है उन्होंने अब मुझे पता लगा कि नगर निगम ने मैंपावर भी बढ़ाया है और जो हमारे मुखे चिकित सा अधिकारी है उन्होंने मुझे बताया कि वह हाउस तो हाउस सर्वेलेंस भी कर रहे हैं ताकि मरीदों को अर नीचे के लेवल के फैसलिटा कि सारा लोड एक इंस्टिउशन के ना है नीचे के जो हमारे यूपी एच्सी हैं सीएच्सी हैं गिलास जो इनके और अस्पतार जी स्वास्तवियों राखे और प्राइवेट के लोड के उन सब का सहयोग लेकर हम कैसे इसको इपट सकते हैं लेकिन यह भी बताया गया कि यह जो है यह बोड़ा सा लॉंग डॉन आउट परसेस करेगा तुरल एकदम हम रिजर्ट नहीं दे पाएंगे लेकिन जो अभी तक हमने देखा है उस इस बिल्डिंग में उसमें बाइन लाज पेशेंट सैटिस्पाइट थे अभी मैं जाओं में और जगों पर यूपी एचसी इचसी में तभी मैं आपको पूरी बात बात दावाइब